औली भारत के उत्तराखंड राज्य के चमोली डिस्ट्रिक्ट में एक नगर है। औली एक हिल स्टेशन है उत्तराखंड में, जो कि जोशीमठ के पास ही पड़ता है। जोशीमठ से 14 किलोमीटर के डिस्टेंस पे ऊपर पड़ता है हाइट पे, जो कि अपने हिल स्टेशन के लिए बहुत फेमस है, रोपवे के लिए बहुत फेमस है, केबल चेयर कार के लिए बहुत फेमस है, स्कीइंग एक्टिविटी के लिए फेमस है, स्नोबोर्ड के लिए फेमस है, अपने बुग्याल्स के लिए फेमस है। ऊपर जाकर के औली में 360 व्यू पॉइंट है, वहाँ से आपको काफ़ी सारे काफ़ी सारे माउंटेन्स की पीक आपको दिखाई देंगी, जैसे कि नंदा देवी, दुन्नागिरी, हाथी घोड़ा पालकी, ब्रह्मकमल पीक। तो काफ़ी सारी पीक आपको 360 डिग्री व्यू पॉइंट पे नज़र आएंगी। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो को मेरा बनाने का मोटिव यही है कि अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं हिल स्टेशन जाने की औली, और औली में कितना खर्चा आता है, कितना टाइम लगता है, कैसे आप पहुंच सकते हैं, कितने दिन वहाँ के लिए बेस्ट रहेंगे, अभी जाना दिसंबर जनवरी फरवरी में कैसा रहेगा, तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अभी रिसेंटली 12-13 तारीख में दिसंबर की स्नोफॉल हो चुका है, सीज़न का पहला, अभी एक दो बारी और हो चुका है। अभी रिसेंटली मैं 14, 15, 16 तारीख में औली होके आया हूँ। तो इस वीडियो में अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से पूरी जानकारी दे सकूँ, कम बजट में आप औली कैसे एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में आपको सबसे बेस्ट तरीका बताऊंगा हरिद्वार से। वैसे तो औली पहुंचने के दो रास्ते हैं, एक आप हरिद्वार से अपनी यात्रा स्टार्ट कर सकते हैं, दूसरा अपना ऋषिकेश से। मैंने अपनी यात्रा हरिद्वार से स्टार्ट की थी, तो मैं हरिद्वार से आपको बताऊंगा सारी जानकारी। औली पहुंचने का डायरेक्ट कोई ऑप्शन नहीं है, इसमें आपको मैं सारे तरीके बता देता हूँ। सबसे पहले अगर आप ऑल ओवर इंडिया से कहीं से भी प्लानिंग कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको हरिद्वार आना पड़ेगा या फिर ऋषिकेश जा सकते हैं। पहला पॉइंट रहेगा आपका Haridwar, Haridwar bus stand, Haridwar railway station. Haridwar पहुंचने के दो तरीके आपको बता देता हूं। पहला है बाय ट्रेन। अगर आपके किसी भी स्टेट में आप रहते हैं तो वहां से अगर हरिद्वार की आपकी ट्रेन चलती है, कनेक्टिविटी है, तो आप हरिद्वार बाय ट्रेन आ सकते हैं। चाहे आप जनरल कोच से हैं, स्लीपर्स हैं, थर्ड एसी, सेकंड एसी या फिर फर्स्ट एसी, जैसा आपका बजट है वैसी ट्रेन की टिकट लेके आप हरिद्वार रेलवे स्टेशन पहुंच सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन है बाय बस। अगर आपकी सिटी आपके स्टेट से कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा अच्छी है हरिद्वार पहुंचने तक की, तो आप बाय बस भी आ सकते हैं। मैं बता दूं, मैं दिल्ली से गया था। दिल्ली से आप बाय ट्रेन जा सकते हैं। ट्रेन का ऑप्शन आपको बेस्ट रहेगा, इसमें कम खर्चा लगता है। मैंने एक सौ पाँच रुपये का टिकट लिया था जनरल कोच का, और मसूरी एक्सप्रेस मेरी ट्रेन थी जिस। और अगर आप दिल्ली से बाय बस जाना चाहते हैं तो कश्मीरी गेट आईएसबीटी से twenty four by seven bus service available है। बस आपका हरिद्वार पहुंचाने के लिए छः पाँच से छः घंटे लेती है। और कोशिश करें आईएसबीटी कश्मीरी गेट के अंदर से बस को लें, उत्तराखंड परिवहन निगम की बस मिल जाएगी और उत्तर प्रदेश की बस मिल जाएगी आपको, जिनका किराया चार सौ से साढ़े चार सौ रुपये रहने वाला है। अब यहाँ पे बात करेंगे हरिद्वार रेलवे स्टेशन से बाहर जैसे आप निकलेंगे, सामने आपका हरिद्वार बस स्टैंड है। हरिद्वार बस स्टैंड के ठीक सामने प्राइवेट बस स्टैंड है, जहाँ से आपको केदारनाथ, बद्रीनाथ की बसेस मिलती है। वहीं से आपको जोशीमठ की बस भी मिल जाएगी।
अब बात करते हैं हरिद्वार से जोशीमठ की बस की टाइमिंग क्या रहने वाली है। जोशीमठ जाने की बसेस जो हैं अर्ली इन द मॉर्निंग सुबह, वैसे तो रात हो रही होती है ढाई बजे के आसपास, टू थर्टी पे पहली बस चलना स्टार्ट हो जाती है हरिद्वार से अपना जोशीमठ के लिए। ढाई बजे के बाद तीन बजे, फिर सवा तीन बजे, फिर पौने चार बजे, फिर सवा पाँच बजे, फिर छः बजे, फिर साढ़े छः बजे, फिर साढ़े सात बजे। तो यही टाइमिंग रहती है। कृपया करके टाइमिंग दोबारा देख लें। सुबह ढाई बजे से लेके सुबह के साढ़े सात बजे लास्ट बस होती है। साढ़े सात बजे के बाद हरिद्वार से जोशीमठ की कोई बसेस आपको नहीं मिलने वाली। इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। अब बात करते हैं, अगर आप सरकारी बस से जाना चाहते हैं, हरिद्वार बस स्टैंड के अंदर से वो बस जाती है जिसकी टाइमिंग है सुबह साढ़े पाँच बजे। तो इस बस को लेने के लिए आप हरिद्वार बस स्टैंड के अंदर जा सकते हैं, इंक्वायरी काउंटर पे पूछताछ कर सकते हैं। जो ये सरकारी बस है साढ़े पाँच बजे चलती है और मैंने पूछा था ये जोशीमठ तक जाती है औली तक जाती है, तो उन्होंने बताया ये औली तक जाती है, बट कई बार औली तक इसलिए नहीं जाती है, जोशीमठ तक ही आपको उतार देगी, क्योंकि जिस टाइम पे ज़्यादा स्नोफॉल होता है तो बस के टायर जो स्लिप होते हैं, तो जिसके चलते टोटली ऊपर औली तक नहीं जाती है, ये आपको जोशीमठ तक ही उतार देगी जनवरी फरवरी मार्च में। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आप ये वाली बस नहीं ले पाते तो आप बाहर निकल के प्राइवेट बस स्टैंड से भी जोशीमठ की बस ले सकते हैं, जैसे मैंने ली थी। ये सारी बसेज आपको जो देख सकते हैं सामने खड़ी हुई है वाइट कलर की, ये जोशीमठ की बसेज है सारी की सारी। इसमें केदारनाथ और रुद्रप्रयाग कर्णप्रयाग की बसेज हैं, तो आपको जोशीमठ वाली बस में बैठना है। अब बात करें टोटल डिस्टेंस की, हरिद्वार से जोशीमठ का डिस्टेंस है 275 किलोमीटर और जिसकी टाइमिंग आपको लगने वाली है आठ से दस घंटे के बीच में। अगर आप सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग ढाई बजे वाली है, तीन बजे वाली, चार बजे वाली बस पकड़ लेते हैं जोशीमठ के लिए, तो आपको रोड सारे खाली मिलेंगे ऋषिकेश तक और उसके आगे अपना रुद्रप्रयाग, श्रीनगर, ये सारा रूट जो है आपको खाली मिलेगा, तो आप जल्दी पहुंच जाएंगे जोशीमठ, जिसकी आपकी टाइमिंग भी बच जाएगी। अगर आप सात बजे वाली, साढ़े सात बजे वाली बस लेंगे तो उस टाइम पे सारी मार्केट ओपन हो जाती है, रोड खुल जा रोड खुल जाता है, जिसके चलते आपको ट्रैफिक मिलेगा, बार बार बस रुकती रहेगी, तो ये एक प्रॉब्लम है। तो कोशिश करें ढाई से तीन चार बजे वाली बस ले लें, जिससे आप जोशीमठ टाइम से पहुंच पाएंगे। अब बात करते हैं रूट की, तो रूट हमारा रहने वाला है हरिद्वार से जोशीमठ तक का, हरिद्वार, ऋषिकेश, देवप्रयाग, श्रीनगर, रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग से आगे कर्णप्रयाग, कर्णप्रयाग से आगे अपना चमोली, चमोली से पीपलकोटी, पीपलकोटी से फिर आगे पहुंचेंगे आप जोशीमठ। तो ये कुछ रूट रहने वाला है अपना। अब बात करते हैं टिकट प्राइस की। टिकट इसका पर पर्सन का है पाँच सौ अस्सी रुपये का, फाइव एटी रुपीज़ का हरिद्वार टू जोशीमठ का, जो आपको बस के अंदर ही मिल जाएगा। बस में जाके डायरेक्ट बैठ जाए, वहाँ पे जोशीमठ की आवाज़ लगा रहे होंगे काफ़ी सारे जो बस वाले हैं, अंदर जाके आपको बस की टिकट मिल जाएगी। बस आपको यहाँ ध्यान रखना है, आप दिन में आएंगे, दिन में कोई भी बस की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है अपना हरिद्वार से जोशीमठ की। टाइमिंग ध्यान से सुन ले, फिर बता रहा हूँ, उस हिसाब से प्लान करके आना, हरिद्वार कितने बजे उतरना है, कि कितने बजे वाली बस लेनी है। तो अपनी सिटी से, अपने स्टेट से जब भी आएंगे तो उस हिसाब से आएंगे कि आपको ढाई बजे वाली बस मिल जाए, तीन बजे, चार बजे, पाँच बजे, छः बजे।
साढ़े सात बजे वाली बस भी मिल जाए। तो इसी हिसाब से अपना जर्नी जो प्लान करना, किसी भी स्टेट से आप आ रहे हैं तो रात के ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे भी उतरते हैं तो भी आप ढाई बजे वाली बस आराम से ले सकते हैं। थोड़ी देर एक डेढ़ घंटा बाहर वेट कर लेना स्टेशन पे या फिर हरिद्वार बस स्टैंड के अंदर, तो उस हिसाब से प्लान करना। क्योंकि मैंने भी अपनी मसूरी एक्सप्रेस से गया था, तो यहाँ से अपना दिल्ली से वो दस साढ़े दस बजे चलती है और छः बजे अपना हरिद्वार उतारती है, तो मैं साढ़े सात बजे वाली बस पकड़ के अपना जोशीमठ पहुँच गया था। तो इसलिए बता रहा हूँ कि टाइम उसी अकॉर्डिंग अपना जर्नी करना हरिद्वार पहुँचने के लिए। पता चल रहा है आप सुबह के दस आठ नौ बजे पहुँच रहे हैं हरिद्वार, दस बजे पहुँच रहे हैं, ग्यारह बजे सुबह के, बारह बजे आफ्टरनून में बारह एक बजे, दो तीन बजे आ रहे हो, तो कोई बस नहीं मिलने वाली। फिर आपको होटल लेना पड़ेगा, होटल में स्टे करके फिर आपको रात को ही बस से निकलना पड़ेगा। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना है आपको। और बस में जब बैठेंगे तो पीछे वाली सीट पे अवॉइड करना, अगर पीछे वाली सीट पे बैठेंगे तो झटके बहुत ज़्यादा लगते हैं, बहुत ज़्यादा उछलती है। तो आगे आके बैठे या फिर अपना बीच वाली सीट ले लें। ये आपके लिए टिप्स दे रहा हूँ मैं, जर्नी आपकी अच्छी हो जाएगी आठ से दस घंटे की। मैं नहीं चाहता कि आप अनकंफर्टेबल जर्नी करें। अब बात करते हैं, अगर आपकी प्लानिंग बस बस से नहीं हो पाती, अगर आप लेट आते हैं तो यहाँ से हरिद्वार बस स्टैंड के बाहर से टाटा सुमो शेयरिंग में चलती है और बलेरो मैक्सी शेयरिंग में चलती है, जो कि जोशीमठ तक चलती है। बस का किराया पाँच सौ अस्सी रुपये, अगर आप कंफर्टेबल, अगर आप सौ दो सौ रुपये ज़्यादा दे सकते हैं, आठ सौ रुपये के आसपास किराया है बलेरो का और टाटा सुमो का, जो कि आपको जोशीमठ छोड़ देगी। अगर आप चाहते हैं कि भाई मेरे को बस में नहीं जाना, हम नौ से दस लोग हैं या फिर आठ से दस लोग हैं, शेयरिंग में जाना चाहते हैं, तो आप जो हरिद्वार से टाटा सुमो टैक्सी यूनियन की देखो सामने ऑफिस है, ये इनकी टाटा सुमो खड़ी हुई है। यहाँ से आप, यहाँ पे सुनील भैया मिलेंगे, उनका नंबर आपको स्क्रीन पे दे दूंगा, उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आठ सौ रुपये पर पर्सन लेते हैं जोशीमठ छोड़ने तक के लिए, तो आप बाय टैक्सी भी जा सकते हैं। और बात करें अगर सुबह वाली बस से आप जाते हैं हरिद्वार से जोशीमठ ढाई बजे तीन बजे, तो ये बस आपको छः आठ छः से आठ आठ घंटे लेगी। अगर आप साढ़े सात बजे वाली लास्ट वाली बस से जाएंगे, जब मार्केट ओपन हो जाती है, रोड खुल जाते हैं, तब वो दस आठ से दस घंटे लेने वाली, क्योंकि बहुत रुक रुक के जाती है, ट्रैफिक भी होता है बीच बीच में, कई बारी रोड भी ख़राब है थोड़े से, तो आप मान के चलिए आठ से दस घंटे आपको जर्नी में लग जाएंगे। अब यहाँ पे बात करते हैं हरिद्वार से जब आप निकलेंगे जोशीमठ में दो जगहें उतरने की। आपको बस जो है बस स्टैंड पे छोड़ेगी। बस स्टैंड से ठीक 200 मीटर पहले जोशीमठ मेन मार्केट है, जो एक चौराहा पड़ेगा। ये चौराहा मैं आपको दिखाता हूँ, देखो ये वाला चौराहा जहाँ पे मेरे को बस ने छोड़ा था, तो इस वाले चौराहे पे आपको उतरना है। जोशीमठ बस स्टैंड नहीं जाना, बस स्टैंड जाओगे तो वापस आपको आना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप सबके लिए मैंने होटल की भी तो तैयारी की हुई है, आपको कम से कम पैसे में डॉर्मेट्री और होटल भी तो दिलवाने हैं, तो इसलिए आप बस स्टैंड ना जाइए, जो जोशीमठ की मेन मार्केट है वहीं पे आप उतर जाना। तो ये वाला लोकेशन है, देखो यहाँ पे उतर के आप बाय वॉक भी जा सकते हैं होटल में। तब होटल की सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, बहुत बढ़िया होटल आपको दिलाऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं मेन बाज़ार में GMVN Garhwal मंडल विकास निगम का ये सरकारी गेस्ट हाउस है, जिसका नाम है नर्सिंग टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स, जहाँ पे मैंने अपना डॉर्मेट्री लिया हुआ था। डॉर्मेट्री का किराया यहाँ पे मेरे को पाँच सौ रुपये पड़ा था, अभी सीज़न में भी पाँच सौ रुपये रहने वाला है। एट बेडिंग का डॉर्मेट्री है, वॉशरूम इसमें दो मिल जाएंगे आपको, दो अटैच वॉशरूम है।
सॉकेट मिल जाएंगे चार्जिंग के लिए। हर एक आपको सीट के पास, अपने बेडिंग के पास एक सॉकेट मिलेगा चार्ज करने के लिए सॉकेट, एक टेबल मिल जाएगा। बाकी सोफे लगे हुए हैं यहाँ पे, कर्टन्स लगे हुए हैं, खिड़की से काफ़ी अच्छा व्यू आता है, बाहर बालकनी भी मिल जाएगी आपको और साथ ही साथ आपको वाईफाई की फैसिलिटी भी यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगी। सेफ्टी सिक्योरिटी पूरी है, नीट एंड क्लीन प्रॉपर्टी है, मैंने कवर भी किया है, आप चाहे तो प्लेलिस्ट में जाके मेरी वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे रूम की बात करें, यहाँ पे रूम आपको जो लेना चाहेंगे अगर आप फैमिली के साथ हैं तो फैमिली के लिए अवेलेबल नहीं है, यहाँ पे कपल्स के लिए अलाउड है, मतलब कपल्स के लिए दो बेडिंग का ही ऑक्यूपेंसी के यहाँ पे रूम्स अवेलेबल है। फैमिली के लिए भी आपको बताता हूँ फैमिली के लिए कहाँ मिल पाएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पे नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में जो है दो हज़ार रुपये से रूम स्टार्ट होते हैं इनका इकोनॉमिक रूम। उसके बाद अपना डीलक्स रूम आता है पच्चीस सौ से अट्ठाईस सौ के बीच में। उसके बाद आता है super deluxe room. Super deluxe room और डीलक्स रूम में आपको हीटर की फैसिलिटी मिलेगी, गीज़र मिलेगा और इकोनॉमिक रूम में भी आपको हीटर मिलेगा, गीज़र मिलेगा। तो ये कुछ फैसिलिटी है। इसकी बुकिंग के लिए आपको नंबर स्क्रीन पे दे दूंगा, नर्सिंग कॉम्प्लेक्स के जो रिसेप्शन का नंबर है इस पे आप कॉल करके इंक्वायरी कर सकते हैं, अपनी बुकिंग पूछ सकते हैं, जिस भी डेट पे आप जा रहे हैं क्या क्या फैसिलिटी मिलेगी। इसमें एक अच्छी बात यह कि अगर आप अपने पर्सनल व्हीकल से जाते हैं तो यहाँ पे आपको कार की पार्किंग मिल जाएगी, बाहर साइड में बहुत बड़ी कार की पार्किंग फैसिलिटी है। तो ये चीज़ आपको फैसिलिटी यहाँ पे नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में मिल रही है। अगर आप सोलो हैं तो आप डॉर्मेट्री ले सकते हैं पाँच सौ रुपये का, अगर आप कपल है तो आप रूम ले सकते हैं एज़ पर योर चॉइस। अब बात करते हैं और अच्छा आपको व्यू चाहिए, नज़ारा चाहिए तो ठीक इसके ऊपर एक प्रॉपर्टी बनी हुई है। देखिए गली जा रही है, गली के साइड से आप वॉक करके ऊपर जा सकते हैं, दो मिनट का वॉक करके। और पीछे साइड से अगर आप कार से आ रहे हो तो कार की भी कनेक्टिविटी रोड बना हुआ है। तो यहाँ पे इसका नाम है ज्योतिर कॉम्प्लेक्स, ठीक नर्सिंग कॉम्प्लेक्स के ऊपर बना हुआ है ज्योतिर कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे आपको फैमिली के लिए रूम अवेलेबल मिल जाएंगे। फैमिली के लिए रूम आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको चार से पाँच छः बंदे आराम से स्टे कर सकते हैं, जिसका किराया आपको पड़ेगा अट्ठाईस सौ से बत्तीस सौ रुपये के बीच में। तो ये सरकारी रेट है। चाहे तो आप इस ज्योतिर ज्योतिर कॉम्प्लेक्स को आप जो है ऑनलाइन भी देख सकते हैं, जी एम वी एन की वेबसाइट पे डालेंगे जी एम वी एन जोशीमठ तो आपको नर्सिंग कॉम्प्लेक्स दिख जाएगा और ज्योतिर कॉम्प्लेक्स दोनों दिख जाएंगे। इसमें भी आपको इकोनॉमिक रूम है, डीलक्स रूम है, सुपर डीलक्स रूम है, फैमिली रूम है, जिसमें आपको बालकनी मिल जाती है, हीटर की फैसिलिटी मिल जाती है, गर्म पानी की व्यवस्था मिल जाएगी, आपको गीज़र मिल जाएगा, अटैच वॉशरूम वगैरह पूरी फैसिलिटी मिलेगी ज्योतिर कॉम्प्लेक्स में भी। नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में टू ऑक्यूपेंसी के लिए रूम है और ज्योतिर कॉम्प्लेक्स में फैमिली के लिए और कपल्स के लिए भी और डॉर्मेट्री भी है। और ज्योतिर कॉम्प्लेक्स में जो है ये देख सकते हैं आप, अपना डॉर्मेट्री आपको मिल जाएंगे। डॉर्मेट्री जो है चार सौ रुपये पर पर्सन है। यहाँ पे सिक्स बेडिंग का आपको डॉर्मेट्री मिलेगा ज्योतिर कॉम्प्लेक्स में। यहाँ पे भी आपको जो कैफेटेरिया मिल जाएगा, सेफ्टी सिक्योरिटी मिलेगी, बहुत बड़ी पार्किंग मिलेगी। तो ये दो कॉम्प्लेक्स में आप ले सकते हैं। अगर आपको इन दोनों में नहीं रहना तो बाहर आपको जोशीमठ में बहुत सारी प्रॉपर्टी मिल जाएगी हज़ार से दो हज़ार रुपये के बीच में। या फिर आपका इससे भी बहुत ज़्यादा कम बजट है तो इसके लिए भी आपके लिए मैंने व्यवस्था की हुई है। अब देखिए जैसी मेन मार्केट से आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा गुरुद्वारा। गुरुद्वारे में मैंने पूछा, यहाँ पे फैमिली को ही अलाउड करते हैं, सिंगल सोलो को नहीं देते हैं।
अगर लड़के आएंगे, पीना खाना करते हैं, सिगरेट वगैरह पीते हैं, मदिरा वगैरह सेवन करते हैं, तो उनको भी ये रूम अवेलेबल रहते हैं, बट देते नहीं है। तो गुरुद्वारे में आप अगर फैमिली के साथ जा रहे हैं तो गुरुद्वारे में भी टू कैटेगरी के रूम आपको मिल जाएंगे, जिसमें आपको गीज़र विद अटैच वॉशरूम, ये हज़ार रुपये का रूम है, और सेकंड कैटेगरी पाँच सौ रुपये का रूम है जिसमें आपको विदाउट गीज़र मिलेगा। तो यहाँ पे भी आप चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे बेस्ट प्रॉपर्टी का। अगर आपका बजट बहुत ही ज़्यादा लो है, येस फ्रेंड्स, आप सबके लिए मैंने बहुत रिसर्च करके प्रॉपर्टी निकाली थी। यहाँ पे गुरुद्वारे से ठीक दो कदम की दूरी आगे चलेंगे आप बस स्टैंड की तरफ, जोशीमठ बस स्टैंड की तरफ, तो वहाँ पे आपको मिलेगा सरकारी गेस्ट हाउस उत्तराखंड का। येस फ्रेंड, तो यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं नीचे चल के। देखिए यहाँ से आप नीचे उतरेंगे और यहाँ से आपको ये प्रॉपर्टी मिलेगी। इस प्रॉपर्टी में आप यकीन नहीं मानेंगे, यहाँ पे तीन कैटेगरी के मेरे को रूम दिखे थे। पहला रूम जो आप ये देख रहे हैं, इसमें फाइव बेडिंग है। फाइव बेडिंग वाला जो है, आप पा, पाँच लोग हैं तो आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ पर पर्सन पड़ जाएगा। चाहे आप शेयरिंग में लें चाहे आप सिंगल लें, ये आपको तीन सौ रुपये पर बेड मिल जाएगा। देखिए पाँच इसमें बेडिंग है, नीट एंड क्लीन पूरे गद्दे थे, पूरे ब्लैंकेट थे, रजाई थी, पूरी नीट एंड क्लीन था, वॉशरूम भी नीट एंड क्लीन था। अगर आप पाँच लोग जा रहे हैं तो ये वाला रूम आपको मिल जाएगा पंद्रह सौ रुपये में, तीन सौ रुपये पर बेडिंग है। अब बात करते हैं, अगर आपको और बजट थोड़ा सा ज़्यादा है, चार सौ रुपये तक है, तो आपको सिंगल रूम एक मिल जाएगा। देखिए मैं रूम दिखाता हूँ आपको नीचे जा करके। ये एक रूम है चार बेडिंग का, ये चार बेडिंग का सेपरेट रूम है, चाहे तो आप इसे सोलो भी ले सकते हैं पर बेडिंग के हिसाब से। तो इसका प्राइस है पाँच सौ रुपये पर बेडिंग, जिसमें आपको वॉशरूम मिल जाएगा। अगर आप चार लोग हैं तो ये आपको दो हज़ार रुपये का पड़ेगा, इसमें पाँच सौ रुपये पर पर्सन है, तो पाँच सौ रुपये दे करके आप इस वाले रूम में रुक सकते हैं। बट पाँच सौ रुपये के हिसाब से एज कंपैरिजन देखा जाए तो मेरा नर्सिंग कॉम्प्लेक्स जो था वो ज़्यादा बेटर है। अगर पाँच सौ रुपये आपको वहाँ पे देना है, वो डॉर्मेट्री है, ये पूरा रूम है, ये दो हज़ार रुपये में आपको चार लोगों के लिए मिलेगा, वहाँ पे आपको दो हज़ार रुपये में चार बेडिंग मिलेगी ओनली। तो डिसाइड कर सकते हैं, चाहे नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में जा सकते हैं या यहाँ पे ले सकते हैं पाँच सौ के हिसाब से। वहाँ सेफ्टी सिक्योरिटी भी है, वाईफाई मिल जाएगा, कैफेटेरिया भी है, गर्म पानी मिल जाएगा नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में। यहाँ पे ये सुविधा थोड़ी सी आपको कम मिलने वाली है। और अब बात करते हैं इससे भी कम अगर आप देख रहे हैं तो ये देखिए बगल में आपको दिखाता हूँ दो सौ रुपये पर बेडिंग। यहाँ पे पूरे डॉर्मेट्री बनाए हुए हैं, कम से कम यहाँ पे तीस से पैंतीस डॉर्मेट्री लगे हुए हैं और उसके नीचे भी पैंतीस चालीस डॉर्मेट्री लगे हुए हैं दो फ्लोर पे। तो ये पड़ेगा आपको दो सौ रुपये का, अगर आपका बजट बहुत कम है तो यहाँ पे आप इसे ले सकते हैं। इसमें आपको कॉमन वॉशरूम मिलेगा और इसमें गर्म गीज़र वगैरह नहीं मिलेगा। उस वाले चार बेडिंग वाले में गीज़र है, पांच बेडिंग वाले में गीज़र मिलेगा, इसमें नहीं है। इसमें थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको, बट दो सौ रुपये में आपको रूम डॉर्मेट्री मिल रहा है और क्या चाहिए यार, बेस्ट फैसिलिटी है। बाकी अपना सामान भी रख के यहाँ पे आप जा सकते हैं अपना घूमने के लिए औली, इसकी भी आपको व्यवस्था मिल जाएगी यहाँ पे।
तो आप डिसाइड कर सकते हैं आपको नर्सिंग कॉम्प्लेक्स में रुकना है जहाँ मैंने स्टे किया हुआ था, या फिर ज्योतिर कॉम्प्लेक्स में रुकना है, या फिर आपको गुरुद्वारे में रुकना है, या फिर आपको गवर्नमेंट प्रॉपर्टी में रखना है गेस्ट हाउस में। तो ये डिसाइड कर सकते हैं आपके हिसाब से। मैंने आप ऑप्शन आपको 200, 300, 500 और बेडिंग और रूम का भी दिखा दिया। तो जैसा आपका बजट है आप वैसे आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं अनिल भाई, आपने हरिद्वार पहुंचा दिया, जोशीमठ पहुंच गए, जोशीमठ में आपने रूम भी दिला दिया, डॉर्मेट्री भी दिला दिया, अब ये तो बता दो औली कैसे घूमे। येस फ्रेंड्स, अब औली घूमने के लिए मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। जब आप नाइट स्टे करेंगे वहाँ पे थक हार के जाएंगे, एक नाइट स्टे करने के बाद अगली सुबह जब आप उठेंगे तो वहाँ पे औली जाने के लिए पहले ऑप्शन था रोपवे का, जो कि जोशीमठ से डायरेक्ट जाता था औली 10 पॉइंट तक, 8 पॉइंट तक। अब वो सुविधा बंद हो चुकी है। रोपवे 2023 में जनवरी मंथ में क्लोज हो चुका था ड्यू टू लैंडस्लाइड, आप देख सकते हैं। तो इसके चलते आपको 2024 में भी सीजन में नहीं खुलने वाला, जनवरी फरवरी मार्च ये पूरा बंद रहेगा। तो अब आपको घुमाने का ऑप्शन मैं दिखाता हूँ, टैक्सी, बाय टैक्सी आप औली कैसे जा सकते हैं। यहाँ पे भी आपको दो ऑप्शन बताऊंगा, पहला है अपना टाटा सुमो, दूसरा है छोटी टैक्सी ऑल्टो और डिज़ायर, जिसमें आपको टाटा सुमो में 9 से 10 लोग आ जाते हैं। ये देखिए यहाँ पे टाटा सुमो टैक्सी यूनियन का यहाँ पे ये जगह है, यहाँ पे आपको एक टाटा सुमो में 9 से 10 लोग आते हैं। अगर आप शेयरिंग में जाएंगे तो ये टाटा सुमो अभी सीज़न जनवरी के टाइम पे 31 दिसंबर के आसपास अगर जा रहे हैं तो टाटा सुमो 4 से 5 हज़ार रुपये लेती है। तो आप 9 से 10 लोग अगर जा रहे हैं तो शेयरिंग कर लेना 500 रुपये पर पर्सन। अगर 5 हज़ार रुपये भी देंगे, 5 हज़ार रुपये बोलते हैं टैक्सी वाला, तो उसमें आप 10 बंदे बैठेंगे तो 500 रुपये के हिसाब से आपको शेयरिंग में हो जाएगा आना और जाना। जिसमें आपको एक बात का ध्यान रखना है, पैसे पहले मत देना बिल्कुल भी। जब आपकी ट्रिप औली जाना और शाम को वहाँ से वापस आना होती है तभी आप उसको पूरी पेमेंट दें, उससे पहले मत देना। अगर आप वहाँ पे चले गए औली, औली में वो छोड़ के आपको चले गए, आपसे पैसे ले लिए 500 रुपये के हिसाब से, तो फिर आप बोलोगे भाई वो कौन था क्या था। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना, पहले पैसे नहीं देने हैं, राइट। अब बात करते हैं 4 पर्सन की। अगर आप 4 पर्सन है, बड़ी टैक्सी से नहीं जाना चाहते, आपका बजट नहीं है, तो आप 4 लोग ऑल्टो ले सकते हैं। ऑल्टो का जो प्राइस है वो 2500 से 3000 रुपये के बीच में रहता है, 2000, 2500, 3000, ज़्यादा से ज़्यादा 3000 रुपये जा सकता है ऑल्टो का 4 लोगों का। अगर 4 लोग जा रहे हैं तो आप इसमें डिवाइड कर सकते हैं 500 रुपये के हिसाब से, या फिर 600-700 रुपये के हिसाब आपको पड़ने वाला है ऑल्टो में अगर आप 4 लोग जा रहे हैं। औली जाना और आना, वहाँ पे आपको 3 से 4 घंटे मिलेंगे। औली आपको घूमने में 3 से चार, चार घंटे आप मान के चलिए आराम से आपको लगने वाले हैं मेरे हिसाब से। और डिज़ायर जो है, स्विफ्ट डिज़ायर में भी आपको जो डीजल गाड़ी है उसमें भी आपको 3000, 3500, 4000 के आसपास पड़ेगा, तो वो भी आप बिल स्प्लिट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको टिप देना चाहूँगा छोटी सी, अगर आप औली घूमने का प्लान कर रहे हैं तो सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग 8 बजे अपना होटल छोड़ देना। इसका रीज़न क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा वीडियो में। और आपको सुबह जल्दी उठ के औली के लिए निकलना पड़ेगा। अब जल्दी बताता हूँ इसका रीज़न क्या है। और एक और बात बताता हूँ, अगर आप स्टे देख रहे हैं, अगर आप औली घूमने का प्लान कर रहे हैं, आप अपने पर्सनल व्हीकल से आए हैं जोशीमठ, तो अपना व्हीकल लेके जब ज़्यादा स्नोफॉल है जनवरी के टाइम में या 31 दिसंबर के आसपास, फरवरी मार्च में कभी भी ज़्यादा स्नो है जोशीमठ से अपना औली तक के बीच में, अपना व्हीकल मत लेके जाना, अपनी गाड़ी जोशीमठ पार्किंग में ही खड़ी कर देना। जोशीमठ में पार्किंग की फैसिलिटी भी अवेलेबल है और अगर आपने नर्सिंग कॉम्प्लेक्स ले रखा है या फिर ज्योतिर कॉम्प्लेक्स है तो वहाँ पे तो बहुत बड़ी पार्किंग है। क्योंकि आपकी सेफ्टी सेफ्टी के रीज़न से बता रहा हूँ, वहाँ पे गाड़ी बहुत ज़्यादा स्लिप होती है, गाड़ी फंस जाएगी। नीचे चढ़ाते टाइम तो आप आराम से ले जाओगे, जब उतारते टाइम पता लगेगा ना, उतारते टाइम पूरी ढलान होती है, उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम होने वाली है। तो कृपया करके अपनी पर्सनल व्हीकल को जोशीमठ में छोड़ के लोकल टैक्सी से अपना औली जाना। यहाँ पे बता दूँ, जोशीमठ से औली का डिस्टेंस जो है चौदह किलोमीटर का है, जिसमें आपको टाइम लगने वाला है एक से सवा घंटा, मतलब एक घंटा पंद्रह मिनट के आसपास टाइम लगेगा। ज़्यादा स्नो होती है तो काफ़ी ट्रैफिक रहता है वहाँ पे, बहुत ज़्यादा क्राउड रहता है जब सीज़न के टाइम पे, काफ़ी भीड़ भड़ाका रहता है। तो आप एक से डेढ़ घंटा मान के चले, एक से डेढ़ घंटा आपको औली पहुँचने में जोशीमठ से लगने वाला है। ये टैक्सी वाले आपको बीच में टीवी टावर के पास एक जगह है, यहाँ पे आपको शूज़ के लिए पूछेंगे। अगर आपको शूज़ लेने होंगे तो यहाँ पे आप ट्रैकिंग शूज़ ले सकते हैं। अगर आपके पास शूज़ नहीं है तो आप ये गमबूट ले सकते हैं, जिससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपके एंकल वाले जो शूज़ होंगे उसमें बर्फ़ घुस जाएगी, इसके चलते आपका पैर गीला हो जाएगा तो आपको प्रॉब्लम होगी। तो इसके चलते आप गमबूट ले लेना, यहाँ से स्टिक भी मिल जाती है, ग्लव्स भी मिल जाते हैं, सारी फैसिलिटी अवेलेबल है। जैसा आपका बजट आप ले सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपके पास शूज़ अच्छे हैं ट्रैकिंग वाले, अपने वाटर प्रूफ है और अपने बर्फ़ से रेप्लिकेंट है, तो आप आराम से जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सौ रुपये से डेढ़ सौ रुपये से स्टार्ट हो जाते हैं, तो जैसा आपको ठीक लगता है वैसे आप ले सकते हैं टीवी टावर के पास। अब यहाँ पे टैक्सी वाला जो आपको उतारेगा केबल चेयर कार के पास उतारेगा। जो केबल चेयर कार का भी ऑप्शन आपको औली घूमने का, वो मैं बता देता हूँ। जैसे ही आप उतरेंगे यहाँ से, और सबसे पहले टैक्सी वाले से उसका नंबर ले लेना, उसका विजिटिंग कार्ड ले लेना, बोलना भैया कि आपको कब मिलना है, कितने बजे मिलना है। तो आपको अगर आठ बजे निकलते हैं तो आपको साढ़े नौ बजे छोड़ देगा वहाँ पे मॉर्निंग में औली। और साढ़े नौ से आप चार से पाँच घंटे लगा लीजिए, आपको साढ़े तीन, साढ़े तीन, तीन, साढ़े तीन बजे आप फ्री हो जाना, चार, साढ़े चार, पाँच बजे तक अपना नीचे आ जाना। क्योंकि ठंड का टाइम है, अंधेरा जल्दी हो जाता है, जल्दी जितनी जल्दी आप औली एक्सप्लोर करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट रहेगा। अब बात करते हैं केबल चेयर कार की जो कॉस्ट है वो आपको पाँच सौ रुपये पर पर्सन पड़ती है। इसका लेने का रीज़न एक ये है, अगर आप ज़्यादा बर्फ़ में चल नहीं सकते, अगर आपको अच्छे से ऊपर से व्यू देखना है तो आप केबल चेयर कार ले सकते हैं। अगर आपको बिना थके ज़्यादा नहीं थकना चाहते तो आप केबल चेयर कार लेकर के, पॉइंट यहाँ पे दो है, एक अपना एट पॉइंट, आठवां नंबर पॉइंट जो वहाँ पे आपको केबल चेयर कार उतारती है। उसके बाद वहाँ पे इतनी सारी बर्फ़ मिलेगी आपको जनवरी फरवरी मार्च में कि आपको आगे जाने का मतलब ही नहीं बनेगा, तो आप उतने में अपना घूम घाम के वापस जोशीमठ जा सकते हैं। अब बात करते हैं आपकी जो केबल चेयर कार है वो आपको आठ नंबर पॉइंट से उतारेगी, वहाँ पे भी आप अपना एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आपका मन है ऊपर जाने का ट्रैकिंग करके, जिसे बोलते हैं गॉडसन बुग्याल, बहुत ज़्यादा फेमस है, और उससे ठीक ये एट पॉइंट से तीन साढ़े तीन किलोमीटर की ट्रैकिंग है पूरी, जिसे आप पैदल भी कर सकते हैं। मैंने पैदल किया था, जिसमें मेरे को काफ़ी टाइम लग गया था, मैं थक भी गया था। और 360 व्यू पॉइंट तक जाने के लिए आपको तीन साढ़े तीन किलोमीटर पैदल चलना पड़ेगा अपना एट पॉइंट से। एट पॉइंट से पहले आप जाएंगे, वहाँ पे आपको जो है टूरिस्ट गाइड लेना बहुत मैंडेटरी है। बिना टूरिस्ट गाइड के आप नहीं जा सकते। अगर आप पैदल जा रहे हैं, अकेले जा रहे हैं, गॉडसन बुग्याल या फिर 360 डिग्री पॉइंट जहाँ पे आपको नंदा देवी पीक, ब्रह्म कमल पीक, तीन से चार पीक आपको देखने को मिलेंगे वहाँ पे 360 डिग्री व्यू पॉइंट पे। तो आप कोशिश कीजिए, अगर आप पैदल जा रहे हैं तो आपको टूरिस्ट गाइड लेना पड़ेगा। टूरिस्ट गाइड की जो कॉस्ट है हज़ार से पंद्रह सौ रुपये रहती है। अगर पाँच से छः सात लोग हैं तो आप हज़ार से पंद्रह सौ रुपये दे करके उसे उसे बार्गेनिंग भी करा सकते हैं। ऐसा नहीं कि पंद्रह सौ रुपये ही लेगा। वैसे एक्चुअल प्राइस पंद्रह सौ रुपये जो सरकार ने फिक्स किया हुआ हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में, बट आप उससे बार्गेनिंग करेंगे तो बार्गेनिंग भी कर लेगा। बाकी सारे बिल को आप स्प्लिट कर लेना, आपस में बांट लेना तो आपको कम पड़ेगा। ये टूरिस्ट गाइड की जो इन्होंने मैंडेटरी इसलिए कर दिया है क्योंकि लास्ट टाइम जो कैजुअलिटी हो गई थी, महाराष्ट्र के कुछ टूरिस्ट आए थे जो अकेले ही अपना चले गए थे ऊपर तक और हैवी स्नोफॉल हो गया तो वहाँ पे अटक गए थे। तो दो से तीन चार लोगों की वहाँ पे डेड बॉडी मिली थी। रेस्क्यू ऑपरेशन करने के बाद एनडीआरएफ की टीम जो उन्होंने पूरा ढूंढा वहाँ पे स्नोफॉल में, ये अकेले गए हुए थे, लोकल के साथ नहीं थे। लोकल के साथ जाते तो वो थोड़ा उनकी हेल्प भी कर देता, इसलिए आपको टूरिस्ट गाइड की हेल्प चाहिए होगी। वहाँ पे बहुत दो दो तीन तीन चार चार फीट तक बर्फ़ रहती है। अगर आप आगे जाते हैं टेन पॉइंट तक तो तभी आपको टूरिस्ट गाइड लेने की ज़रूरत है। अगर आप आगे तक नहीं जाते गॉडसन बुग्याल और थ्री सिक्सटी व्यू पॉइंट तक, तो आपको आठवें और दसवें पॉइंट तक घूम के वापस भी आप जा सकते हैं। आठवें और दसवें पॉइंट तक कोई भी टूरिस्ट गाइड की ज़रूरत नहीं है। केबल चेयर कार से सीधा आइए, अपना एक्सप्लोर कीजिए, स्की वाली एक्टिविटी कीजिए, ट्यूब वाली एक्टिविटी कीजिए और सीधा अपना केबल चेयर कार लेके वापस आप अपना जोशीमठ जा सकते हैं। अब बात करते हैं ट्रैकिंग में आपको कितना टाइम लगेगा। अगर आप बाय वॉक जाते हैं तो आपको डेढ़ घंटा मान के चलिए, डेढ़ घंटे की ट्रैकिंग है, वो दो से ढाई तीन तीन किलोमीटर की है, वो आपको डेढ़ दो दो घंटे लगने वाले हैं आराम से। बाय वॉक जाते हैं आप टूरिस्ट गाइड के साथ। और टूरिस्ट गाइड के साथ देख सकते हैं दसवें पॉइंट पे आपको ये जो है फॉरेस्ट रिजर्व का यहाँ पे टीम मिलेगी। यहाँ पे आपको परमिट कटाना पड़ेगा, ट्वेंटी रुपीज़ पर पर्सन होता है। तो ये मैंडेटरी, ये भी आपका जो टूरिस्ट गाइड है वो कटवाता है आपके हिसाब से। और वहाँ पे टूरिस्ट गाइड की पूरी जानकारी लिखी जाती है, आपका नंबर लिखा जाएगा, गाइड का भी नंबर लिखा जाएगा। गाइड आपको जिस रास्ते से लेके जाएगा उसी रास्ते से वापस लेके भी आएगा अपना टेन पॉइंट तक। तब तक की उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी, आपको कोई दिक्कत परेशानी होती है तो पूरा वो कॉन्टैक्ट करता रहेगा अपना जो भी रेस्क्यू टीम होगी। तो ये बेनिफिट है आपका टूरिस्ट गाइड का। एक्चुअल आपको टूरिस्ट गाइड लेना पड़ेगा, सच में बहुत बेनिफिट है। उसको पूरे रास्ते पता होते हैं, वो आपको समझाता हुआ जाएगा, सारी चीज़ें बताता हुआ जाएगा। अब बात करते हैं अगर आपका बजट ज़्यादा है, अगर आप बाय वॉक नहीं जाना चाहते तो इसके लिए देख सकते हैं सामने आपको एट पॉइंट जहाँ पे आपको केबल चेयर कार से उतरेंगे वहाँ पे आपको घोड़े मिल जाएंगे। घोड़ों से भी आप अपना गॉडसन बुग्याल जा सकते हैं, थ्री सिक्सटी व्यू पॉइंट तक जा सकते हैं। घोड़े की कीमत रहेगी पर पर्सन हज़ार से पंद्रह सौ रुपये के बीच में। अगर आपका बजट ज़्यादा है, आपको थकते ज़्यादा है, आप चल नहीं सकते पैदल, तो आप हज़ार से पंद्रह सौ रुपये दे के पर पर्सन बाय घोड़े से भी आप दोनों लोकेशन को कवर कर सकते हैं, जो कि बहुत आइकॉनिक प्लेसेस हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ, गॉडसन बुग्याल और थ्री सिक्सटी व्यू पॉइंट। वहाँ पे तो जाना बनता है, मैं भी गया था फ्रेंड्स, बहुत अच्छी जगह है। पूरा थ्री सिक्सटी व्यू पॉइंट आपका व्यू नज़र आता है। अगर आप घोड़े से नहीं जाना चाहते तो यहाँ पे आपको ये एटीवी बाइक मिल जाएगी। एटीवी बाइक से भी आप जा सकते हैं। ये भी आपको हज़ार से पंद्रह सौ रुपये लेती है पर पर्सन। वैसे इसमें दो बंदे एडजस्ट हो जाते हैं तो टोटल तीन हो गए, एक चलाने वाला, दो बैठने वाले पीछे। तो आप बात कर सकते हैं, एडजस्ट कर लेगा तो पैसे लेकर के आप देख लेना बार्गेनिंग के हिसाब से। तो तीनों ऑप्शन मैंने आपको बता दिए, by walk, by ATV bike और बाय घोड़ों के साथ। तो तीनों में से जो भी आपको अच्छा लगता है वैसे आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं खाने पीने के लिए वहाँ क्या मिलने वाला है। जैसे आप केबल चेयर कार से उतरेंगे वहाँ पे काफ़ी तीन से चार शॉप आपको मिल जाएंगी, जहाँ पे चाय बीस रुपये की मिलती है, नमकीन का पैकेट दस वाला बीस का मिलता है और बीस वाला तीस का मिलेगा। और खाना पीना ही मिल जाएगा वहाँ पे। अगर आपको खाना खाना है तो खाना भी आप खा सकते हैं, लोकल पहाड़ी खाना मिलेगा वहाँ पे। वैसे तो आपको खा के जाएंगे होटल से, बट वहाँ पे फिर भी आपको मन करता है तो खा सकते हैं। और वहाँ पे आपको जो है मैन मेड लेक मिल जाएगी आठ नंबर पॉइंट से। अगर आप गौरसन बुग्याल 360 व्यू पॉइंट नहीं जाते तो वहाँ पे आपको एक मैन मेड लेक है, एक नाग देवता का मंदिर है और बाकी आपको एक्टिविटीज़ करने के लिए आपको स्कीइंग की फैसिलिटी मिल जाएगी और आपको स्नो बोर्ड मिल जाएगा। स्नो बोर्ड और स्की की एक्टिविटी मेरे हिसाब से घंटों के हिसाब से होती है, वहाँ पे 500 से हज़ार रुपये के बीच में होती है। वो आप जाएंगे, अगर आपका मन है फ़ोटो खिंचाना चाहते हैं या फिर आप करना चाहते हैं, बहुत ताकत लगानी पड़ती है उसके लिए भी, तो आपको ट्रिक आनी चाहिए, उसकी प्रैक्टिस होती है। अब एक एक घंटे में आप कहाँ से प्रैक्टिस कर लेंगे। मन करता तो एक्टिविटी आप कर सकते हैं, आप 500 से हज़ार रुपये खर्च कर सकते हैं स्नो बोर्ड और स्की का। और अगर आप ट्यूब की करना चाहते हैं, ट्यूब आपको दो सौ रुपये तीन सौ रुपये तक पड़ता है मेरे हिसाब से, कुछ सस्ता है ट्यूब वाला, जिसमें आप बैठेंगे ऊपर से वो धक्का देते हैं, पूरा स्लाइड होते हुए आते हैं, तो ये भी एक्टिविटी आप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना भूल गया, केबल चेयर कार की जो आप टाइमिंग्स रहती हैं वो सुबह early in the morning nine o'clock nine o'clock to four thirty P M तक रहती हैं, सुबह के नौ बजे से लेकर शाम के साढ़े चार बजे तक। और यहाँ पे एक और चीज़ बता दूँ, इसकी टिकट आप ऑफलाइन भी ले सकते हैं। जैसे देखिए काउंटर बना हुआ है यहाँ पे, आप इससे पाँच सौ रुपये की टिकट ले सकते हैं। बट जब सीज़न होता है इकतीस तारीख या पच्चीस दिसंबर या फिर जनवरी फरवरी में जब सीज़न बहुत ज़्यादा होता है, भीड़ रहती है, तो यहाँ पे ऑफलाइन टिकट में बहुत प्रॉब्लम रहती है, जिसके लिए आपको बहुत देर तक खड़ा रहना पड़ेगा। और काफ़ी लोग जो है अपना ऑनलाइन टिकट कटवा के आते हैं। ऑनलाइन अगर आप चाहते हैं तो ऑनलाइन भी आप इसकी वेबसाइट पे जाके बुक कर सकते हैं केबल चेयर कार को, वहाँ पे पेमेंट करके सीधा आप रिसिप्ट मिल जाएगी, वहाँ पे दिखा के आप अपना डायरेक्ट जा सकते हैं एट नंबर पॉइंट तक। ऑफलाइन आएंगे तो ऑफलाइन में काफ़ी लंबी भीड़ मिलेगी आपको, एक डेढ़ घंटा खड़ा रहना पड़ेगा, फिर आपका नंबर आएगा, फिर लेंगे, फिर जाने वाली लाइन में खड़ा रहना पड़ेगा, तो ये चीज़ का थोड़ा सामना करना पड़ेगा। आप ऑनलाइन चाहते तो ऑनलाइन जिस डेट पे जा रहे हो तो एक दिन पहले कटवा लें, वो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा आपके लिए। अब बात करते हैं, अगर आप जोशीमठ वापस जाना चाहते हैं तो आप जैसे फ्री हो जाएंगे अपना औली एक्सप्लोर करके खाना पीना खा के मैगी वगैरह मिल जाएगी। मैगी वहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की मिलती है, सारी चीज़ें आपको अवेलेबल मिलेगी वहाँ पे शॉप वगैरह में। तो वो सारी चीज़ें करने के बाद, एक्टिविटीज़ करने के बाद आप जल्दी से जल्दी आप निकलिएगा अपना केबल चेयर कार की अगर टिकट ले रखी है तो आप वहाँ पे तीन साढ़े तीन बजे केबल चेयर कार पे पहुँच जाना, ताकि आप जल्दी जल्दी निकल जाएँ वहाँ से, नहीं तो भीड़ हो जाएगी वहाँ पे। आते टाइम वाले टाइम पे बहुत भीड़ होगी तो उसमें आपको एक डेढ़ घंटा ख़राब हो जाएगा। ठंड का टाइम है, रात जल्दी होती है, वहाँ पे काफ़ी लोग फंस जाते हैं, तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना। सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग तभी बोल रहा हूँ आठ बजे आप निकलना, ताकि आप दो ढाई तीन बजे फ्री हो जाएँ, जल्दी से अपना जोशीमठ पहुँच जाएँ। जैसे आप केबल चेयर कार से नीचे आएंगे पार्किंग की तरफ, पार्किंग पर अपने अपने टैक्सी वाले को फ़ोन कर लेना, वहाँ से आप अपना टैक्सी पकड़ के सीधा जोशीमठ पहुँच जाना आराम से। अब बात करते हैं जोशीमठ पहुँचने के बाद आप खाने का ऑप्शन क्या मिलने वाला है। अगर आप कैफेटेरिया से खाना चाहते हैं, नर्सिंग कॉम्प्लेक्स से या फिर ज्योतिर कॉम्प्लेक्स से, तो वहाँ पे आप खा सकते हैं। अगर आप मार्केट में जाएंगे, मार्केट में आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसमें आपको चाइनीज़ भी मिल जाएगा, लोकल पहाड़ी खाना मिल जाएगा, वेज मिल जाएगा, नॉन वेज मिल जाएगा, मटन मिल जाएगा। और मैंने एक ढाबा था कंडारी ढाबा, मेन मार्केट में, मेन मार्केट में इसका नाम है कंडारी ढाबा, देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने नॉन वेज खाया था, राइस और चिकन राइस खाया था, जो कि वन ट्वेंटी रुपीज़ का मेरे को हाफ प्लेट दिया था। हाफ प्लेट में काफ़ी अच्छी क्वांटिटी आ गई थी चावल की, चिकन की, काफ़ी बढ़िया। तो मेरा पेट भर गया था वन ट्वेंटी रुपीज़ में। बढ़िया खाना था, अच्छा टेस्ट था, ना ज़्यादा मिर्ची थी, बहुत बढ़िया। यहाँ से आपको वेज भी मिल जाएगा, वेज भी खा सकते हैं, नॉन वेज भी खा सकते हैं, मटन, चिकन और वेज। बाकी पूरे मेन बाज़ार में आपको काफ़ी सारे ढाबे मिल जाएंगे, कहीं से भी आप खा सकते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब बात करते हैं खाने पीना खाने के बाद आप नाइट स्टे करेंगे। नाइट स्टे में नेक्स्ट मॉर्निंग यहाँ पे प्लान मैं आपको टू नाइट थ्री डेज़ का बताऊँगा, चाहे आप इसको थ्री नाइट फोर डेज़ भी कर सकते हैं, बट मैं टू नाइट का बताऊंगा आपको कम से कम बजट में। तो आप नेक्स्ट मॉर्निंग जब उठेंगे तो आप लोकल मार्केट एक्सप्लोर कर सकते हैं। लोकल मार्केट एक्सप्लोर करेंगे तो वहाँ पे आप शॉपिंग भी कर सकते हैं। और जोशीमठ में काफ़ी सारे टेम्पल्स हैं, आप टेम्पल्स एक्सप्लोर कर सकते हैं, आप घूम सकते हैं, आप वहाँ का लोकल फूड ट्राई कर सकते हैं, वहाँ की जो ऑथेंटिक थाली है वो खा सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपको वहाँ अवेलेबल मिल जाएंगे। और यहाँ पे जब एक दिन मैंने एक्सप्लोर किया था लोकल में तो काफ़ी अच्छा है जोशीमठ। जोशीमठ में नीचे आप जब नरसिंह मंदिर जाएंगे तो वहाँ पे काफ़ी सारे आपको ढाबे मिलेंगे, वहाँ पे भी आप पकौड़े ट्राई कर सकते हैं, चाय पी सकते हैं। काफ़ी सारी यूनिक आइटम आपको मिलेंगे जो कि मेन मार्केट में नहीं थे, वो आपको नीचे साइड में मिलेंगे छोटी छोटी शॉप्स में, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये कुछ था आपका day tour plan. One day आपने औली एक्सप्लोर कर लिया, सेकेंड डे में अपना लोकल जोशीमठ एक्सप्लोर कर लिया। अगर चाहे तो आप बद्रीनाथ भी जा सकते हैं। बद्रीनाथ से आपका जो है चालीस से बयालीस किलोमीटर का डिस्टेंस है अपना, वहाँ से आपको टैक्सी मिल जाएगी अगर आपका बजट ज़्यादा है। और बद्रीनाथ के आगे जो अपना माना गांव है, जो कि हमारा इंडियन फर्स्ट विलेज है, तो पहला गांव है हमारा, तो माना गांव भी आप जा सकते हैं, कल्पेश्वर भी जा सकते हैं, गोपेश्वर भी जा सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन, बट मैं वो आपको नहीं बोलूँगा। अगर आप ये सब करना चाहेंगे तो आपका बजट बहुत ज़्यादा चले जाएगा और आपका जो है डेज़ भी ज़्यादा लग जाएंगे, चार से पाँच छः दिन लग जाएंगे। ये जो मैंने टूर प्लान बनाया है ये आपका थ्री नाइट टू डेज़ का है। जिस दिन आप पहुंचेंगे जोशीमठ, वहाँ पे एक नाइट आप स्टे करेंगे, अगले दिन औली घूमने जाएंगे, फिर औली से वापस आएंगे, जोशीमठ में एक नाइट स्टे करेंगे, next day local sight seeing करेंगे, फिर नाइट में स्टे करेंगे।
अब यहाँ पे बात करते हैं, आप में से काफ़ी लोगों ने सोचा हो कि मैं जोशीमठ में ना रुक के मैं स्टे देखूंगा औली में। औली में अगर आप देखना चाहते हो तो मैंने काफ़ी सारे हट देखे थे, वो फॉरेस्ट रिजर्व एरिया है, वहाँ पे ज़्यादा प्रॉपर्टी आपको अवेलेबल नहीं मिलेगी, बट जितने भी मिलेंगी आपको सारी गवर्नमेंट की मिलेंगी। आप ऑनलाइन देख सकते हैं, जी एम वी एन औली करके डालेंगे तो आपको काफ़ी सारे वहाँ पे गेस्ट हाउस नज़र आ जाएंगे, जो जी एम वी एन के हट है और रिजॉर्ट है वो सारे दिख जाएंगे। बाकी कुछ प्रॉपर्टी वहाँ प्राइवेट भी है, वो भी आपको ऑनलाइन मिल जाएगी। ऑनलाइन पाँच से छः हज़ार, सात हज़ार जो भी उनके कॉस्ट होंगे वो आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे जाने में भी आपके पैसे खर्च होंगे। आप औली कैसे जाएंगे? औली आप नीचे से टैक्सी लेके जाएंगे, अपना सामान लेके जाएंगे, जब बस से उतरेंगे या फिर जिससे भी आएंगे आप ऑप्शन से, तो आपके डबल डबल खर्चा लग जाएगा। इसलिए मेरे हिसाब से आप जोशीमठ में रुकिए, वो ज़्यादा बेटर है, ज़्यादा बेस्ट है। वहाँ पे जाना ये है कि मतलब कि आपको बर्फ़ देखनी है बस, मतलब स्नो देखनी है। आप, आप रूम से जैसे ओपन करेंगे आपको स्नो मिलेगी। आप जैसी ही सुबह मॉर्निंग में उठेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा स्नो मिलेगा, बहुत ज़्यादा व्यू मिलेगा, बहुत प्यारा व्यू मिलेगा। तो उसके लिए थोड़े से आपको खर्चे भी करने पड़ेंगे, तो मेरे हिसाब से वो ठीक चीज़ नहीं है, मतलब वो ज़्यादा बजट वालों के लिए। तो आप जोशीमठ में रुकिए, जैसे मैंने आपको ऑप्शन बताया वो ज़्यादा आपके लिए बेस्ट रहेगा।
तो फ्रेंड्स कुछ ये था मेरा टूर प्लान थ्री नाइट टू डेज़ का।
अब आपको सारा बजट बताऊंगा। बजट बताने से पहले आपको बता दूं, अगर आप वापस जाना चाहते हैं जोशीमठ से हरिद्वार की बस कितने बजे मिलती है, क्या किराया रहता है। किराया फ्रेंड्स वही सेम रहता है, पाँच सौ अस्सी रुपये हरिद्वार से जोशीमठ, जोशीमठ से हरिद्वार, सिंगल पर्सन पर पर्सन का। और टाइमिंग यहाँ पे आपको बता देता हूँ क्या रहने वाली है। टाइमिंग सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग तीन बजे से बसेस यहाँ से चलना स्टार्ट हो जाती हैं अपना हरिद्वार के लिए। तीन बजे, साढ़े तीन, चार, साढ़े चार, पाँच, साढ़े पाँच, छः, सात, साढ़े सात। तो साढ़े सात बजे के बाद यहाँ पे कोई भी बसेस आपको हरिद्वार जाने के लिए नहीं मिलने वाली। फिर आपको खर्चा ज़्यादा करके जाना पड़ेगा, जिसका ऑप्शन है आपका चमोली। जोशीमठ से फिर आप टाटा सुमो लेंगे शेयरिंग में चमोली, चमोली से फिर आएंगे कर्णप्रयाग टैक्सी शेयरिंग में, फिर कर्णप्रयाग से रुद्रप्रयाग, रुद्रप्रयाग से फिर आएंगे आप अपना हरिद्वार। तो ये काफ़ी लंबा रूट पड़ जाता है आपको। इससे अच्छा है कि आप भाई चार बजे सुबह मॉर्निंग में, पाँच बजे, छः बजे, मानता हूँ बेड से नहीं उठा जाएगा उस टाइम पर, रज़ाई छोड़ने का मन नहीं करेगा आने का, बट आपको जाना तो पड़ेगा। अगर निकल गई बसेस तो फिर दोबारा नहीं मिलने वाली, फिर आपको नेक्स्ट मॉर्निंग का वेट करना पड़ेगा। तो ये तो सारी सारी जानकारी थी। अगर आपको कुछ भी डाउट है, कुछ भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं क्लियर करने की आपको पूरी कोशिश करूंगा। अब यहाँ पे आपको बजट बता देता हूँ, सबसे सस्ता बजट बताता हूँ औली घूमने का, उसके बाद महंगे से महंगा बताऊंगा, सारे ऑप्शन आपको बताऊंगा स्क्रीन पे, आप पढ़ सकते हैं और देख सकते हैं, उसी के हिसाब से अपना जो प्लान है कर सकते हैं। आपको केबल चेयर कार से जाना है या बाय वॉक घूमना है, घोड़े लेने हैं या फिर ए टी वी बाइक लेनी है, या फिर रूम लेना है दो हज़ार रुपये का, सुपर डिलक्स लेना है ढाई हज़ार का, तीन हज़ार का, पैंतीस सौ का, अट्ठाईस सौ का, या फिर आपको गेस्ट हाउस लेना दो सौ रुपये का डॉर्मेट्री लेना, तीन सौ वाला लेना है, चार सौ वाला, पाँच सौ वाला लेना है, तो आपके ऊपर डिपेंड है। मैं आपको स्क्रीन पे सारे बजट दिखाता हूँ, आपको जो बजट अच्छा लगे वैसे आप चूज़ कर सकते हैं, वैसे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और मेरे हिसाब से मैं कम से कम बजट में आपको बताऊंगा बिल्कुल एग्जैक्ट डिटेल। बाकी यूट्यूब पे वीडियोस मैंने नहीं देखी, मेरे को नहीं पता, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
ये देख सकते हैं मैंने प्लान वाइज बनाए हुए हैं। Plan number one, three night two days single person के लिए, हरिद्वार से जोशीमठ अप डाउन, डॉर्मेट्री तीन दिन के लिए उत्तराखंड गेस्ट हाउस में, जोशीमठ से औली टाटा सुमो शेयरिंग में। वैसे पाँच सौ रुपये लगते हैं, फिर भी मैंने सात सौ रुपये लगा दिए हैं। अगर आप चेयर केबल चेयर कार नहीं लेंगे तो आपको पैसे बच जाएंगे इसमें। और सेकंड डे आप जोशीमठ लोकल साइट सीन कर लेना। बाकी फूड का मैं पाँच सौ रुपये पर डे लगा रहा हूँ, पंद्रह सौ रुपये, फिर भी ये कम लगेंगे इसमें, मैं फिर भी आपके ज़्यादा लगा रहा हूँ पंद्रह सौ रुपये। टोटल होते हैं तीन हज़ार नौ सौ साठ रुपये थ्री नाइट टू डेज़ के, फिर भी आप चार हज़ार रुपये रख लेना। अब आते हैं अपने सेकंड प्लान पे, ये भी थ्री नाइट टू डेज़ का है। इसके अंदर जो डॉर्मेट्री है उसका रेट जो तीन सौ रुपये वाला हो गया है और इसमें मैंने केबल चेयर कार भी ऐड कर दिया है और आपका सेम वही पंद्रह सौ रुपये फूड के हैं, तो इसमें होते हैं आपके चार हज़ार सात सौ साठ रुपये और टोटल आप पाँच हज़ार भी रख सकते हैं। उसमें दो सौ रुपये वाला डॉर्मेट्री था, इसमें तीन सौ वाला डॉर्मेट्री, बाकी सब कुछ सेम है। अब आते हैं प्लान नंबर थ्री पे। इसमें देख सकते हैं डॉर्मेट्री जो है मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ वाला कर दिया है, तो तीन नाइट के आपके जो है पंद्रह सौ रुपये हो जाते हैं, बाकी सब कुछ सेम है। इसमें आपका पाँच हज़ार तीन सौ साठ रुपये होते हैं टू नाइट थ्री डेज़ के, बट आप पचपन सौ रुपये रख लेना, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये। अब आते हैं यहाँ पे प्लान नंबर फोर पे। इसमें आपका जो है शेयरिंग में अगर आप दो से तीन गेस्ट जा रहे हैं, दोस्त जा रहे हैं और रूम लेना चाहते हैं, रूम आपको जो अलग अलग मिल जाएगा, ज़रूरी नहीं आप जी एम वी एन का लीजिए, बाहर आपको हज़ार रुपये, पंद्रह सौ रुपये, दो हज़ार रुपये तक का तीन नाइट का मिल जाएगा आराम से पाँच हज़ार रुपये के बीच में। तो तीन नाइट का आप डिवाइड कर सकते हैं, बाकी सब कुछ सेम है। अब आते हैं यहाँ पे लास्ट में कपल्स। अगर आप कपल जा रहे हैं थ्री नाइट टू डेज़ के लिए तो आप देख सकते हैं रूम जो है इसमें मैंने आपको दो हज़ार रुपये पर डे कर दिया, तीन नाइट के लिए छः हज़ार रुपये। और हरिद्वार से जोशीमठ अप डाउन का आप दोनों का लगेगा तेईस सौ बीस रुपये, दो हज़ार तीन सौ बीस रुपये। टोटल आपका तेरह हज़ार आठ सौ बीस में हो जाएगा, बट फिर भी आप चौदह हज़ार रुपये रख लेना, इसमें आपका हो जाएगा औली का प्लान। ये मैंने बहुत ज़्यादा बढ़ा करके सारे जो एक्सपेंस लिखे हैं, बट फिर भी आप इसके कम लगेंगे, बट मेरे हिसाब से मैंने अपना पूरा एक्सपीरियंस आपको बताया। आई होप इससे आपको हेल्प मिलेगी। और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फैमिली फ्रेंड्स के लिए के साथ, अपने दोस्तों के साथ, जो भी अपना औली का ड्रीम लेके बैठा है उसका पूरा हो जाएगा इस वीडियो के थ्रू। ओके फ्रेंड्स, यहीं पे वीडियो का एंड करना चाहूँगा। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद और एक नई वीडियो के साथ।